राहुल जी, देश में सबसे भ्रष्ट सरकार कहां की है, जरा बताइए ना।
Karnataka की सरकार देश में सबसे भ्रष्ट सरकार है, 40% की सरकार है।
लेकिन Karnataka की सरकार को भ्रष्ट क्यों कह रहे हैं राहुल जी?
इस सरकार में अगर कुछ भी करवाना हो तो 40% कमीशन देना पड़ता है।
लेकिन कंफ्यूज मत होइएगा दोस्तों, ये पुराना बयान है। ये तब की बात है जब Karnataka में भाजपा की सरकार थी। लेकिन जानते हैं, जैसे ही सरकार बदली, Congress की सरकार बनी, नोटों की गड्डियां सामने आने लगी। लेकिन अब राहुल जी Karnataka पर कुछ नहीं बोलते, चुप्पी साध गए। लेकिन कोई बात नहीं, समय का पहिया थोड़ा आगे बढ़ाइए और राहुल जी से फिर सवाल पूछते हैं। राहुल जी, Karnataka छोड़ दीजिए, अब बताइए कि देश में सबसे भ्रष्ट सरकार कहां की है?
मध्य प्रदेश हिंदुस्तान में भ्रष्टाचार का सेंटर है, एपी सेंटर है।
ये बात मध्य प्रदेश, क्योंकि यहां अब भाजपा की सरकार है। लेकिन क्या आपको पता है दोस्तों कि पिछली बार के चुनाव में, मतलब 2018 के चुनाव के बाद एक साल से अधिक कुछ महीने के लिए, एक साल तीन महीने के लिए Congress की सरकार बन गई थी। और जानते हैं, वहां से भी नोटों की गड्डियां बाहर निकलने लगी थी। इसीलिए बोल रहे हैं अब सरकार फिर बदलनी है। लेकिन जानते हैं, जैसे ही Rajasthan की बात आती है, राहुल गांधी चुप्पी साध लेते हैं। और इसीलिए ये जरूरी है कि Rajasthan में कोई घोटाला हुआ भी है या नहीं हुआ है, ये जानना जरूरी है। और बानगी दिखाऊंगा, आप ये देख लीजिए, बड़ा स्पेशल है। लाल डायरी घोटाला, फर्टिलाइजर घोटाला, क्रिकेट घोटाला, पेपर लीक घोटाला, मिड डे मील घोटाला, जल जीवन मिशन घोटाला, सब दिखाऊंगा। और बड़े रिसर्च के साथ निकाला है। पता तो चले कि जहां सरकार बनती है वहां की स्थिति होती क्या है। आज यही डिकोड करूंगा। साथियों नमस्कार, मैं हरिश्चंद्र बर्णवाल। Congress ने इस समय एक गजब की चीज पकड़ी है, भ्रष्टाचार को लेकर नैरेटिव। बड़ा विचित्र संयोग है दोस्तों। देखिए, जब से केंद्र में मोदी की सरकार आई है ना, भ्रष्टाचार तो गायब हो गया है, लेकिन राज्यों में नैरेटिव पकड़ने का एक ऐसा खेल, एक ऐसा फॉर्मूला मिल गया जिससे लोग झांसे में आ जाते हैं, हकीकत कुछ और ही निकलता है। और इसीलिए मैंने दोस्तों Karnataka और मध्य प्रदेश में Congress की सरकार के समय का घोटाला दिखाया, वो कहानी दिखाई। और इसीलिए आज जब Rajasthan में Congress ने पांच साल पूरे कर लिए हैं तो वहां भ्रष्टाचार की क्या स्थिति है, 2018 में अशोक गहलोत के मुख्यमंत्री बनते ही दोस्तों कैसी स्थितियां पैदा हो गई आपको दिखाता हूं। आप देखिए, मुख्यमंत्री अशोक गहलोत को जब पहली बार 2020 में अपने ही साथी और उप मुख्यमंत्री Sachin Pilot के विद्रोह का सामना करना पड़ा तो मुख्यमंत्री ने अपने समर्थित विधायकों को रोकने के लिए रिजॉर्ट पॉलिटिक्स का सहारा लिया। और आप सबको पता है कि विधायकों पर पानी की तरह से पैसे खर्च किए गए, बहाए गए। और इसका खुलासा किसने किया? किसी बाहरी ने नहीं, उन्हीं के एक मंत्री ने, राजेंद्र गुढ़ा ने। और उन्होंने जिस लाल डायरी के जरिए विधानसभा में विधायकों की खरीद फरोख्त का हिसाब किताब देना चाहा तो उनके हाथों से डायरी गहलोत के समर्थकों ने छीन ली। जी हां, यही लाल डायरी का घोटाला है दोस्तों। और मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के खिलाफ इतना ही नहीं, आप देखिए जो आरोप की बात कह रहा हूं, आरोप है कि भ्रष्टाचार के इस खेल में उनका परिवार, मंत्री, विधायक भी शामिल रहा। इसीलिए मैं आगे की कड़ी आपको जोड़कर दिखा रहा हूं। और ये सबूत क्या है? घोटाले के वो आरोप हैं जो हमारे सामने पिछले पांच साल में Rajasthan में हुए हैं। और मैं सबसे पहले दोस्तों अशोक गहलोत के भाई अग्रसेन गहलोत और फर्टिलाइजर घोटाला, शायद भूल गए हो, इसी सरकार के दौरान ये चीजें आई हैं। इस घोटाले पर सीबीआई ने उनके भाई और चौदह अन्य लोगों पर केस दर्ज करने और छापेमारी का काम 2022 में शुरू किया, यानी पिछले साल ही शुरू किया। लेकिन यह मामला है पुराना, अभी निकला ये मामला दोस्तों 2007 से 2009 के दौरान का है, जब अग्रसेन गहलोत ने, जो इनके भाई हैं, उन्होंने किसानों को मिलने वाली जो सब्सिडी है, फर्टिलाइजर पर सब्सिडी है, उस फर्टिलाइजर को खरीद कर विदेशों में बड़ी मात्रा में ऊंचे दाम पर बेच दिया। और आप जानकर हैरान हो जाएंगे कि उस समय फर्टिलाइजर पर जानते हैं कितना परसेंट सब्सिडी मिलती थी? 80 प्रतिशत की। लेकिन वो फर्टिलाइजर किसानों के पास नहीं पहुंचती थी, किसानों को मिलता ही नहीं था। जबकि दूसरी तरफ सरकार के खजाने को चूना लगाकर करोड़ों रुपए कमाए, क्योंकि इसे विदेश में बेच दिया। आप सस्ते में खरीद रहे हैं और विदेश में बेच दे रहे हैं। अब देखिए, आपको एक और चीज दिखाता हूं। ये तो भाई हैं, अब इनके ऊपर एक दूसरा गंभीर आरोप इनके बेटे Vaibhav Gehlot पर लगा, और वो भी भ्रष्टाचार का, उसी में फंसे हैं। Vaibhav Gehlot का नाम राजेंद्र गुढ़ा ने अपनी लाल डायरी में बताया है कि किस तरह सरकारी तंत्र के जरिए Rajasthan क्रिकेट संघ में घोटाला चल रहा था। देख लीजिए, ये लाल डायरी की बात बता रहा हूं, और आप ये रिपोर्ट भी देख लीजिए, इसमें भी सारी चीजें लिखी हैं। Vaibhav Gehlot कौन है?
Vaibhav Gehlot दोस्तों Rajasthan क्रिकेट संघ के अध्यक्ष हैं और पिता अशोक गहलोत खुलकर राज्य में स्टेडियम बनाने के लिए पैसे और जमीन दे रहे हैं। अभी आपने एक बयान सुना होगा राहुल गांधी को, वो लगातार जय शाह की बात करते हैं, लेकिन Rajasthan में ये नहीं देखते कि मुख्यमंत्री का बेटा ही क्रिकेट संघ का अध्यक्ष बना हुआ है और उसके लिए अशोक गहलोत स्टेडियम बनाने के लिए पैसे और जमीन दे रहे हैं। और इतना ही नहीं, जयपुर में भी स्टेडियम बनाने के लिए अशोक गहलोत ने अपने ही बेटे को जमीन पट्टे पर दे दी। देख लीजिए रिपोर्ट। और Vaibhav Gehlot की अध्यक्षता वाले Rajasthan क्रिकेट संघ में बड़े पैमाने पर धांधलेबाजी का आरोप। राजस्थान में Congress सरकार के मुखिया अशोक गहलोत के भाई और बेटे पर ही नहीं दोस्तों, बल्कि उनके विधायक और मंत्री पर भी गंभीर आरोप लगे। अब आप देखिए, अशोक गहलोत के सबसे करीबी साथी और Congress वर्किंग कमेटी के सदस्य Dinesh Khodaniya का Rajasthan पेपर लीक घोटाला, बड़ा घोटाला है, चुनाव में बड़ा मुद्दा भी बना है दोस्तों। और इस घोटाले में राज्य के युवाओं को नौकरी देने के लिए जो परीक्षाएं आयोजित की गईं उसके पेपर लीक कर दिए गए। कौन शामिल था भाई? ब्यूरोक्रेसी के साथ साथ मंत्री भी तो शामिल थे, सरकारी अफसर भी तो शामिल थे। और ये घोटाला दोस्तों पहली बार नहीं, 2021 में उस समय भी आया था। उसके बाद कानून बनाया गया, लेकिन आरोप है कि सरकार के मंत्री और Congress विधायक इस पेपर लीक घोटाले में शामिल हैं और इसीलिए ये Rajasthan में थमने का नाम नहीं ले रहा है। अब अशोक गहलोत के एक दूसरे मंत्री दोस्तों राजेंद्र यादव के मिड डे मील घोटाले के बारे में बताता हूं। हाल ही में मिड डे मील में बच्चों को जो खाना दिया जाता था उसमें भी घोटाला कर दिया। अब सोचिए, मतलब गरीब बच्चों को खाना दिया जाता और इसलिए दिया जाता है कि बच्चे स्कूल आए, उसमें भी इन लोगों ने घोटाला कर दिया और इस मामले में ईडी ने भी छापेमारी की। राजेंद्र यादव जो सरकार में राज्य गृह मंत्री हैं, जब उनके घर पर छापेमारी हो रही थी ना, तो वो क्या कह रहे थे, क्या कर रहे थे, आप इस रिपोर्ट में देखिए क्या लिखा है। गृह राज्य मंत्री यादव के घर ईडी का छापा, चाबी नहीं दी, अलमारी तोड़ी, मंत्री बोले दबूंगा नहीं, Congress में ही रहूंगा। और एक रिपोर्ट दिखाता हूं। राजेंद्र यादव अपने बेटे मधुर यादव के साथ मिलकर Rajasthan के कोटपुतली में मिड डे मील के लिए पौष्टिक आहार की पैकिंग का काम करते हैं और मिड डे मील की इस पैकिंग और सप्लाई में बड़े पैमाने पर घोटाले का आरोप है।
अब आप देखिए, मैंने कितने तरह की चीजें बताई, कितना घोटाला। किसानों को खाद मिलता है उसमें घोटाला, युवाओं को रोजगार देने में घोटाला, खेलने की सुविधा देने में घोटाला, और इसके बाद बच्चे के खाने में भ्रष्टाचार की खबर तो आपने देख ही ली। अब आपको एक और घोटाला दिखाता हूं, बड़ा इंटरेस्टिंग है। आप देखिए किस तरीके से काम करते हैं। राज्य में लोगों को पीने का पानी देने के लिए भी Rajasthan के मंत्रियों ने पैसे की कमाई का साधन बना लिया। और आप देखिए इस घोटाले में दोस्तों लोगों के घरों तक नल सिर्फ कागजों में पहुंचा। बड़े ध्यान से सुनिएगा, नल नहीं पहुंचा, सिर्फ कागज में नल पहुंचा। हकीकत में तो कुछ मिला नहीं, यानी ठेकेदार से लेकर अफसर और अधिकारी पूरा तंत्र इसमें शामिल हो गया। और जब पूरा तंत्र शामिल है तो आपको क्या लगता है, क्या मंत्री और विधायक शामिल नहीं हुए होंगे? और ये पानी से जुड़ी हुई खबर है। यानी दोस्तों Rajasthan में अशोक गहलोत की सरकार के दौरान जिसे जहां मौका मिला, जिसे जहां सुविधा मिली, दिया गया मौका, उन सब ने मिलकर पैसा कमाया। और हालत यह है, मैं आपको एक बड़ी खबर दिखा रहा हूं कि कोविड के दौरान जो उपकरण पैंतीस हजार रुपये में दूसरे राज्यों में खरीदा गया, उसे अशोक गहलोत की सरकार ने एक लाख रुपए में खरीदा था। और इतना ही नहीं, जनता के धन पर कमाई करने के लिए जिस चीज की जरूरत नहीं थी वो चीज भी खरीद ली गई। और इसीलिए मैं ये ऑक्सीजन कॉन्सेंट्रेटर दिखा रहा हूं दोस्तों, ये कोविड की बात है। एक तो पैंतीस हजार में बाकी राज्यों ने खरीदा, इसने एक लाख में खरीद लिया, उसकी जरूरत नहीं थी। बाद में पता चला कि ये कबाड़ में ही मौजूद थे। तो कुल मिलाकर के साथियों, आप याद कीजिए यूपीए का दौर, यूपीए का काल 2004 से 14 तक इतनी अस्थिरता थी, भ्रष्टाचार था, कोई काम नहीं था, पॉलिसी पैरालिसिस की स्थिति थी। आज वही स्थिति, अब Congress तो कोशिश करती है कि दूसरे राज्यों में घुसकर भ्रष्टाचार का आरोप लगाए और सत्ता पाले, और इसमें जो है फ्री की रेवड़ी का मसाला भी डाला जाता है। लेकिन जब सत्ता हासिल कर लेती है तो कौन सी स्थिति पैदा होती है, कैसे वहां कैश के बंडल मिलने लगते हैं। तो ये एक नई प्रकार की चीज Congress में देखने को मिल रही है दोस्तों। लेकिन भारतीय जनता पार्टी इसका कितना, मतलब इस नैरेटिव का कितना प्रतिकार कर पा रही है, ये सोचने की जरूरत है। और इसीलिए इसे जरूर भेजिएगा सारे लोगों तक, और खास करके Rajasthan में पता तो चले कि ये सारी चीजें उन्हें पता भी है या नहीं है। बहुत बहुत धन्यवाद। आपसे निवेदन है साथियों कि आप मेरे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और इस बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। नमस्कार।